हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम play the Sleepwalkers written by Nissim Ezekiel को डिस्कस करेंगे। इसकी हमने समरी रिटर्न की है जो कि बड़े ही इजी वे के साथ हम आपको समझाएंगे और बिल्कुल इजी वे से हमने इस समरी को लिखा है। Let's start the video. इस वीडियो को हम शुरुआत करते हैं। The Sleepwalker is a play written by Indian playwright Nissim Ezekiel. Sleepwalkers एक प्ले है जो कि इंडियन प्ले राइट निजीम इजेकिल के द्वारा लिखा गया है। अब मैं आपको इसका टाइटल का अर्थ समझा देता हूँ, जिससे आपको ये सारा प्ले है वो यहीं से समझ में आ जाएगा। स्लीप वॉकर्स का क्या मतलब होता है? स्लीप मतलब सोना, वॉकर्स मतलब चलना, यानी कि सोता कौन है? जो जिसको नींद आ जाती है, यानी कि जो नींदों में चलता है वो हमारा स्लीप वॉकर्स हो गया। तो इस जो प्ले है यहाँ पर इस इसका मतलब क्या हुआ स्लीप वॉकर्स का, कि जो इंडियंस हैं, जो भारत या जो लोग हैं, वो जो बाहर की संस्कृति है, मॉडर्न संस्कृति है जो अमेरिका वाली, उसके पीछे भागते रहते हैं। अमेरिका में जो कल्चर है उसको अपनाने की सोचते हैं। विदेश वाला जो संस्कृति है उनको इंडियंस को अच्छी लगती है। अगर उनको कोई विदेश में जॉब मिल जाए तो वो तुरंत तैयार हो जाएंगे, जबकि जो भारत की संस्कृति है वो उन्हें अच्छी नहीं लगती, चाहे यहाँ पर कितना ही कुछ अच्छा न हो विदेश से। और जो ये the sleep walkers है ये एक फार्स है। फार्स क्या होता है? जिसमें हंसी मजाक हो जिस प्ले में, उसे हम फार्स कहते हैं। तो the Sleepwalkers is a play written by Indian playwright Nissim Ezekiel. The play the Sleepwalkers is an Indo American farce because it ridicules both Indians and Americans. क्या कह रहा है कि जो the sleep walkers है वो एक इंडो अमेरिकन फार्स है। इंडो अमेरिकन फार्स क्यों है? फार्स का मैंने मतलब आपको बता दिया, जिसमें हंसी मजाक हो, मूर्खता के गुण हो। Because it ridicules both Indians and Americans, क्योंकि इसमें रिडिक्यूल्स यानी कि जो हंसी मजाक वाले गुण हैं उनके उनके बारे में है इंडियंस और अमेरिकन दोनों के। It is a one act farce satirizing the kinds of Indians and American. और ये जो है वो एक वन एक्ट फार्स है, एक तरफा फार्स है, satirizing the kinds of Indians and Americans, जो कि इंडियंस और अमेरिकन्स पर व्यंग्य करता है, ताने मारता है।
Which visits India, जो कि इंडिया में आए हुए हैं। The play explores the Indians excessive fascination with American culture. इसका मतलब क्या हुआ कि जो ये प्ले है वो एक्सप्लोर्स करता है, यानी कि खोज करता है। द इंडियंस एक्सेसिव फैसिनेशन का क्या मतलब है कि जो भारतीयों का जो अत्यधिक आकर्षण है विद अमेरिकन कल्चर, जो अमेरिकन कल्चर है, अमेरिकी संस्कृति है, उसके प्रति भारतीयों का अत्यधिक लगाव है, ठीक है, उसकी प्ले एक्सप्लोर्स करता है, खोज करता है। The play begins and ends with the same utterance. जो प्ले है वो बिगिंस और एंड होता है सेम अटरेंस के साथ। अटरेंस क्या होता है कि जो कथन कहा गया है, यानी कि आप ये मतलब लगा सकते हैं कि जो जिससे शुरुआत होता है जिस लाइन से, और उसी लाइन से ये जो है एंड होता है प्ले। और वो क्या लाइन है, give us this day our daily America, यानी कि आज के दिन हमें हमारा जो डेली अमेरिका है, दैनिक अमेरिका दो। The American couple has come to launch their international magazine blank. जो अमेरिकन कपल है उन कपल का क्या नाम है, मिस्टर मॉरिस और मिसेज मॉरिस उनका नाम है। यहाँ पर आप आगे ये भी लिख सकते हैं द अमेरिकन कपल ब्रैकेट में करके मिस्टर मॉरिस और मिसेज मॉरिस ये लिख सकते हैं। Has come to launch their international magazine blank. उस मैगजीन का क्या नाम है, ब्लैंक। और ये जो ब्लैंक है आपको ये ब्लैक पेन से लिख देना है ताकि ये थोड़ा अलग लिख अलग दिखे। और जो ये कोटेशन थी हमारी give us this day our daily America, ये भी आपको ब्लैक पेन से लिख देनी है। और लाइन तो आपको ऐसे करके लिखनी है अलग, ताकि ये अलग दिखे कोटेशन। फिर क्या है, a magazine that seeks the discourse thinking and consolidate American domination, यानी कि जो अमेरिकन कपल है वो लॉन्च करने जा रहे हैं अपनी इंटरनेशनल मैगजीन ब्लैंक को। और जो वो, वो ब्लैंक मैगजीन है एक ऐसी मैगजीन है जो कि विचार विमर्श करती है किसके, अमेरिकन जो डोमिनेशन है, प्रभुत्व है, उसको मजबूत करती है तथा जो विचार और विमर्श है, थिंकिंग है, उसकी तलाश करती है ये जो ब्लैंक मैगजीन है ये। The name of magazine also suggest that its goal is to attack thinking at making minds blank.
जो नेम है मैगजीन का वो यह भी सुजेस्ट करता है कि इसका गोल क्या है कि to attack thinking at making mind blanks, कि इसको अटैक करना है थिंकिंग पर, सोच पर, एट मेकिंग माइंड ब्लैंक्स, जिससे कि जो माइंड है वो पूरी तरह से खाली हो जाए। भाई मैगजीन के नाम से ही आप वो ब्लैंक के नाम से ही आप ये सोच सकते हैं, बुक का जो नाम है ब्लैंक मैगजीन, तो इससे ही आप सोच सकते हैं कि ब्लैंक का मतलब क्या है यहाँ पे, कि माइंड जो है उसको ब्लैंक करना। तो the name of magazine also suggest that its goal is to attack thinking, कि इसका गोल है थिंकिंग जो है उस पर अटैक करना और माइंड को ब्लैंक करना। ये आप यहाँ से इसका मतलब लगा सकते हैं, थिंकिंग को अटैक करना, माइंड को ब्लैंक करना। Okay, Mister Morris tells that he has brought a magazine that can be sold in India. Mister Morris क्या कहते हैं कि वह एक पत्रिका लाया है, मैगजीन लाया है, that can be sold in India, जिसे इंडिया में सोल्ड किया जा सकता है, बेटा बेचा जा सकता है। He believes that his magazine will be liked by Indians as it has been liked by the American people also. वह मानता है कि जो उसकी मैगजीन ब्लैंक है वो लाइक पसंद की जाएगी इंडियंस जो हैं उनके द्वारा, क्योंकि as it has been liked, क्योंकि इसे लाइक किया गया था अमेरिकन पीपल के द्वारा भी। भाई सीधी सी बात है, जो उसकी मैगजीन थी वो अमेरिका जो लोग के लोग थे उनको पसंद आई थी, इसलिए जो मिस्टर मॉरिस है वो सोचते हैं कि अगर अमेरिका के लोगों को ये पसंद आई है तो ये जो मैगजीन है वो भारत के लोगों को भी पसंद आएगी। He calls thinking the cause of human suffering. और वह क्या कहते हैं थिंकिंग को, जो हम विचार विमर्श करते हैं उसको, कि the cause of human suffering, जो मानवीय दुख है उसका कारण बताता है थिंकिंग को। He rates living by doing higher than thinking. और वह क्या कहता है मिस्टर मॉरिस कि हम कार्य कर कर जीवित रहे, ये वाला जो है वो हायर है करना देन थिंकिंग, यानी कि सोचने की बजाय जो हम कार्य करके जीवित रहते हैं वो सबसे बढ़िया है, हायर है। He comments that we can reduce our unhappiness by reducing our thinking. Mister Morris कहता है कि हम हमारी जो अनहैप्पीनेस है, जो हम खुश नहीं हैं, उसको कम कर सकते हैं अनहैप्पीनेस को, बाय रिड्यूसिंग our thinking, हमारी थिंकिंग को कम करके।
Morris mention that there is no thought in his magazine. Morris mention करता है कि उसकी मैगजीन में कोई भी थॉट नहीं है, कोई भी विचार नहीं है। He claims that his magazine only describes, वह कहता है कि उसकी मैगजीन सिर्फ डिस्क्राइब्स करती है, वर्णन करती है। In his own words the goal of his magazine is to keep people up to date without thinking. और उसके अपने शब्दों में, किसके, मॉरिस के अपने शब्दों में जो गोल है उसकी मैगजीन का वो क्या है, इसकी इज़ वो है कि to keep people up to date, कि जो लोगों को है वो अप टू डेट रखना। अप टू डेट का मतलब क्या होता है, जैसे आप जो अपने मोबाइल का जो सॉफ्टवेयर है वो अप टू डेट नहीं रखते, यानी कि जो बिल्कुल नए जो हैं विचार विमर्श कोई तथ्य है उनसे लोगों को जागरूक कराना विदाउट थिंकिंग के, बिना विचार विमर्श के। ये उस मैगजीन का गोल है मॉरिस के शब्दों में। मॉरिस आल्सो अटैक्स ह्यूमर। जो मॉरिस है वो ह्यूमर के ऊपर भी अटैक करता है। ह्यूमर क्या होता है? हास्य। He tells that there is no humour in his magazine. वह कहता है कि उसकी मैगजीन में कोई भी ह्यूमर नहीं है। He says that laughing too divides people. वह यह भी कहता है कि जो हंस हँसी मजाक है वो भी लोगों को बांट देता है। He opines that a person who is laughed at is automatically separates himself from the person laughing. वह कहता है कि a person who is laughed at, जिस पर हंसा गया है, इज ऑटोमेटिकली सेपरेट्स हिमसेल्फ, वह खुद को अलग कर लेता है फ्रॉम द पर्सन लाफिंग, जो पर्सन उसके ऊपर हंसा है उससे वह अपने आप को अलग कर लेता है। अब भाई कोई बात हो, अगर जैसे मैं आपके ऊपर हंसूँ तो आप फिर मेरे से क्यों पढ़ोगे, और इसी प्रकार अगर आप मेरे पे हंसो तो मैं आपको क्यों पढ़ाऊँगा। यही बात मॉरिस कह रहा है, अगर कोई किसी के ऊपर हंसेगा तो वह पर्सन अपने आप को उससे अलग कर लेगा। इसलिए मॉरिस ह्यूमर के ऊपर भी अटैक करता है। In the end of the play Mister Morris utters thinking in general does not does no harm, it's thinking in particular that is dangerous. यानी कि क्या मतलब है, जो जनरल थिंकिंग होती है, जो सामान्य हम सोचते रहते हैं, उससे हमें कोई भी हार्म नहीं होता। इट इज़ थिंकिंग, यह वो वाली थिंकिंग है जो हमें नुकसान पहुंचाती है। वो कौन सी थिंकिंग है, in particular that is dangerous, जो कोई विशेष थिंकिंग होती है, कोई विशेष थिंकिंग के बारे में हम जब हम थिंकिंग कर रहे होते हैं, सोच रहे होते हैं, वो हमारे लिए डेंजरस होती है, हानिकारक होती है। जबकि जो जनरल थिंकिंग है उसका हमें कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता, कोई भी हार्म नहीं होती। वो थिंकिंग जनरल वाली कौन सी होती है, पार्टिकुलर थिंकिंग जो होती है वो वाली डेंजरस होती है।
This means that Mister Morris is not afraid of general thinking, it is only the specific thinking that fears him. ये आगे ना लाइन ऊपर वाले से निकल के कि इसका अर्थ है कि मिस्टर मॉरिस नॉट अफ्रेड मतलब घबराते नहीं है, डरते नहीं है, ऑफ जनरल थिंकिंग, जो जनरल थिंकिंग है उससे। It is only the specific thinking, ये कोई विशेष ही थिंकिंग है, दैट फियर्स हिम, जिससे मिस्टर मॉरिस डरते हैं। और मैं आपको एक और बात बता दूं कि ये जो thinking in the general does not does no harm, it is thinking in particular that is dangerous. ये वाली जो कोटेशन है ये आपको अलग ही लिखनी है, जैसे ये लिख रखी है, और इसको आपको ब्लैक मार्क से लिखना है ताकि ये कोटेशन अलग दिखे, एग्जामिनर को जब चेक करे और उसे लगे कि बच्चे ने पूरा इसको पढ़ रखा है। और जो पहले कोटेशन दी थी उसको भी आपको इसी प्रकार ब्लैक पेन से नोट करना है। फिर हमारा लास्ट में है the play ends with the same utterance, ये तो हमने कर लिया, विद विच इट नहीं, ये वाला नहीं करा हमने, ऊपर वाली लाइन पढ़ी थी। The play ends with the same utterance with which it starts, यानी कि प्ले एंड हो जाता है वहीं पर जहाँ से ये इसकी जो शुरुआत हुई थी सेम अटरेंस से, वो क्या थी, give us this day our daily America. इस वाली कोटेशन को तो आप अच्छे से लर्न कर लेना, क्योंकि ये वाली हमने शुरू में भी दी थी और लास्ट में भी दी है। और लास्ट में हम क्या लिख देंगे, the playwright brings out the blankness of the characters. Blank क्या होता है, खाली, और ब्लैंकनेस खालीपन। तो ये जो प्ले राइट है वो क्या कहता है कि जो नाटककार कहता है कि पात्रों की शून्यता से ये जो नाटक है वो भरा हुआ है, कि जो प्ले में करेक्टर्स हैं उनका जो माइंड है वो ब्लैंक है, खाली है, उसको जो प्ले राइट है वो ब्रिंग्स आउट करता है। The play is brimful with amusing situations and dialogues full of humour. Brimful क्या होता है, भरा हुआ होना, जो फुल हो। द प्ले इज ब्रिमफुल, जो प्ले है वो ब्रिमफुल है, with amusing situations. Amusing situation मतलब जो हंसाने वाली सिचुएशंस हैं, परिस्थितियाँ हैं, and dialogues full of humour, और जो डायलॉग्स हैं, संवाद हैं, वो हंसाने वाले हैं, उनसे ये जो प्ले है वो भरा हुआ है। यानी कि जो प्ले है वो हंसाने वाली परिस्थितियों और हंसाने वाले संवादों से भरा हुआ है।
तो इस प्रकार जो प्ले राइट है, जो हमारे निजीम इजैकिल, वो दिखाते हैं कि जो इंडियन लोग हैं वो किस प्रकार से विदेशी संस्कृति को अपनाने में लगे हुए हैं, उनको देखकर खुश होते हैं विदेश वालों को, और जबकि अपनी संस्कृति कितनी बढ़िया रही उसको नहीं अपनाते, बाहर वाली संस्कृति को देखकर खुश होते हैं। तो यही हमने पूरी भाई समरी करी है। हमें टाइम लग गया था इसको बनाने में, राइट करने में, क्योंकि इजी वे में लिखना थोड़ा हार्ड होता है, आपको भी पता है। ये हमारा लास्ट प्ले था जो कि काफ़ी लंबा हो गया है। अगर आपको इस वीडियो से हेल्प मिली है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। हमने इसके सारे जो टॉपिक थे वो कवर कर दिए हैं, बस अन्य स्टूडेंट्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। Thank you. फिर मिलेंगे ऐसी एक और वीडियो के साथ। बने रहिए SR Study Solution के साथ। Bye bye.